अगर आपके अंदर Entrepreneurship है, अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं, तो 90 दिन में अगर एक करोड़ रुपए का आपने कमाने का टारगेट हकीकत में नहीं बदल दिया तो नौकरी कर लो। तो जिम्मेवारियों का एहसास मुझे बचपन से रहा, क्योंकि संघर्ष का जीवन रहा, तो उसमें जिम्मेवारी अपने आप ही वक्त सिखा देता है।
जी। ये चार पांच बातें जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वो जितनी आपको लगती है वो हमारे व्यूवर्स को जरूर बताएं कि किन बातों का ध्यान रखते हुए लाइफ में आगे बढ़ा जा सकता
ये पड़े रहना, आराम करना, सुस्ती मारना, वक्त बर्बाद करना, ये नहीं। गलत करो, सही करो, करो, जब करोगे तभी कुछ होगा। व्यापार की नींव व्यवहार है।
है। जी।
व्यवहार में कुशलता, व्यवहार के अंदर में निष्ठा, प्रेम, सच्चाई, ईमानदारी अगर है तो आपका व्यापार जीवन भर चलेगा और सदियों तक चलेगा और आपकी पुश्तें खाएंगी।
दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर amit maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस कार्यक्रम में। आप लोग जानते हैं कि legends of nation के कार्यक्रम में हम मिलते हैं एक ऐसे सेलिब्रिटी से जिन्होंने अपने जीवन में वो हासिल किया है जो हासिल करने का सपना हजारों लाखों करोड़ों लोगों का होता है, पर उनको ये पता ही नहीं होता कि लाइफ में वो चीज़ें हासिल करने के लिए क्या स्टेप्स अपनाने हैं। आज हमारे साथ में हैं Pawan Kansal ji, director Jagdamba cutleries limited, Shri and Sam brand, जिसको आप टीवी, एफएम, रेडियो, न्यूज़पेपर सब जगह आपने देखा होगा।
नमस्कार,
तो सर सबसे पहले तो आपका हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है।
धन्यवाद, thank you, thank you.
तो दोस्तों आज की इस जर्नी में ना हम ये जानेंगे कि जीवन कहाँ से शुरू हुआ, क्या-क्या कठिनाई आई, किस तरह से सफलता हासिल की और भविष्य में क्या करने के प्लान हैं। और यही एक युवा जानना चाहता है। कई बार सर युवाओं के मन में एक प्रश्न होता है कि भाई एक इंडस्ट्रियलिस्ट से मिल रहे हैं जिसकी फैक्ट्री में हज़ारों लोग काम कर रहे हैं, एकड़्स में उसकी फैक्ट्री बनी हुई है, इंपोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो भैया ये तो पैतृक संपत्ति मिली होगी, करोड़ों रुपए मिले होंगे और लाला जी ने बिजनेस शुरू किया होगा। बनियों के लौंडों के बारे में तो वैसे भी ये कहा जाता है, मैंने देसी लैंग्वेज इसलिए बोली क्योंकि बहुत सारे लोग ना <laughs> बनियों का लौंडा बोल के बात करते हैं। तो सर सबसे पहले मेरा ये प्रश्न है कि आपके जीवन की शुरुआत किस तरह से हुई, ये कहानी लोगों को ज़्यादा इंस्पायर करेगी। तो सबसे पहले अपने जीवन की शुरुआत के बारे में बताएं कि शुरुआती दिन कैसे रहे और कैसे आप लाइफ में एजुकेशन के बाद आगे बढ़े।
शुरुआती जीवन की बात अगर करें तो शुरुआत में काफ़ी संघर्ष रहा। मेरे बहुत छोटे एज में, करीब छः साल का मैं था तो पिताजी की डेथ हो गई थी। फिर उसके बाद एक साल बाद माँ को पैरालाइज हो गया। हम लोग बड़े संघर्ष में रहे। स्कूल की फीस देना बड़ा मुश्किल काम था, और तो संघर्ष चलता रहा कैसे ही करके, और हम आज बड़े हो गए और आज व्यापार में हैं।
जी नहीं सर, इस संघर्ष में ये ज़रूर बताएं कि जब आपने स्कूल पास आउट किया या कॉलेज पास आउट किया तो क्या प्रॉब्लम आई और कैसे डिसाइड किया कि मुझे किस लाइन में जाना है। कहते हैं ना कुछ लोग तो बाई चांस किसी लाइन में है और कुछ लोग बाय लक किसी लाइन में है और कुछ लोग बाय डिज़ायर किसी लाइन में है, तो ये घटना ज़रूर बताएं आप।
तो जो कैरियर की बात करें एजुकेशन के बाद, तो वो बाई चॉइस है, बाई लक है। तो मुझे ऐसा मौका मिला कि भी मैं इंस्पायर्ड था अपने बड़े भाई से।
जी।
तो एजुकेशन में प्रॉब्लम होते हुए मैं एक बार अपने घर से भाग गया था।
अच्छा।
तो भाग के गया तो नौकरी ढूंढ रहा था, तो एक भाई के दोस्त थे मित्र सैनी साहब, तो ईस्ट इंडिया कॉटन मिल है सेक्टर तेईस फरीदाबाद में, तो वहाँ चला गया मैं।
जी।
तो गेट पे जैसे ही एंट्री हुई तो सलूट मारा उसने चौकीदार ने, अंदर एंट्री मिल गई, अंदर गए। तो बाद में पता लगा मेरे भाई की शक्ल मिलती है, उन्होंने सोचा वो कंसल साहब आए हैं। <laughs> तो एंट्री मिल गई, अंदर सैनी साहब से मिले, नमस्ते हुई, तो उन्होंने कुछ चाय पानी पिलाया, नाश्ता कराया।
<laughs>
तो पूछा भाई कैसे, मैं कहा जी नौकरी करनी है। तो फैक्ट्री का उन्होंने दौरा कराया। फैक्ट्री में जब गए अंदर तो उन्होंने एक व्यक्ति से दूर से मिलवाया, देखो उसको। फिर ऑफिस में आके बताया कि ये बंदा सुपरवाइज़र लगा था और आज 25 साल के बाद भी सुपरवाइज़र है। तो वो पहली शिक्षा वहाँ मिली थी कि कुछ लोग सुपरवाइज़र के लिए ही बने हैं और वो वही आखिरी दम तक रहेंगे। तो Pawan Kansal ने उसी दिन निर्धारित कर लिया था कि भाई ऐसा जीवन तो नहीं जिएंगे। तो हालांकि उन्होंने मुझे जो है एक राय दी कि मैं टेक्सटाइल का कोर्स करूं।
अच्छा।
तो मैं हिमाचल बिलासपुर, उन्होंने मेरे को सलाह दी थी, उनके गांव के और काफ़ी लोग पंजाब के उन्होंने वहाँ रिकमेंड किए थे। तो मैंने एक कोर्स किया weaving, dyeing and calico printing.
Okay.
तो वहाँ से मेरे कैरियर की कुछ शुरू हुई। मैं वहाँ से टेक्सटाइल का कोर्स किया। हालांकि मैं फ़ीस ना होने की वजह से वहाँ एग्ज़ाम नहीं दे पाया और मेरे पास आज आईटीआई का सर्टिफिकेट नहीं है, जबकि वो गुरुजी जानते भी है, मैंने कोशिश भी किसी को भेज के की कि सर्टिफिकेट मिल जाए तो गुरुजी ने मना कर दिया।
अच्छा।
तो वहाँ से मैं टेक्सटाइल के उसमें काम में आया। हालांकि मेरा बाद में कैरियर चेंज हुआ है।
जी।
तो टेक्सटाइल में मैंने कई जगह पे नौकरियाँ की। तो मैं करीब सत्रह अठारह साल का था तो मैंने सुभद्रा टेक्सटाइल में काम किया, फरीदाबाद और कई जगह काम किया। तो वहाँ पंद्रह दिन से ज़्यादा मुझे नहीं रखते थे।
कारण?
कारण मैं बर्दाश्त नहीं करता था। मान लो कोई काम नहीं कर रहा, हरामखोरी कर रहा है, तो उसको पीट देना है। और मैं ड्यूटी मेरी पूरी थी, गेट मेरे अंडर में, स्टोर मेरे अंडर में, प्रोडक्शन मेरे अंडर में, क्वालिटी मेरे अंडर में। तो जिम्मेवारियों का एहसास मुझे बचपन से रहा, क्योंकि संघर्ष का जीवन रहा, तो उसमें जिम्मेवारी अपने आप ही वक्त सिखा देता है।
जी।
तो वहाँ जो है वो उन्होंने लाला जी ने मुझे निकाल दिया काम से। तो रात को एक की ठुकाई कर दी थी तबीयत से।
अच्छा, वो चोरी कर रहा था तो आपने उसको पीट दिया।
हाँ, चोरी कर रहा था। हाँ
मतलब खुद तो ईमानदार हैं लेकिन किसी और को भी गलत नहीं करने देंगे, ये आपके मन में रहता था।
हाँ, नहीं नहीं, मैं तो ये कहता हूँ अगर चोरी करते हुए भी देख लिया तो चोर ही है।
<laughs>
चोरी करना ही चोर नहीं है, वो चोरी करते हुए देख लिया तो वो भी चोर है। तो मुझे निकाल दिया था। तो वो मैनेजर साहब बाद में आए, उन्हें पता लगा होगा अंदर मैं बाहर ईंट लेके खड़ा था।
अच्छा।
हाँ, तो आंडू साहब आए तो उन्होंने कहा भी कैसे खड़ा है? मैं कहा जी मेरे पैसे नहीं दिए और मुझे निकाल दिया काम से।
तो कहने लगे भाई मुझे भी निकाल दिया, और स्कूटर पे बिठा के मेरे को बदरपुर छोड़ दिया उन्होंने।
<laughs> मतलब एक तरह झांसा दे दिया कि कहीं ऐसा ना हो कि मालिक पर हमला कर दें कि आप बैठो मुझे भी निकाल दिया और आगे चलते हैं।
तो वहाँ से दिल्ली का रास्ता मुझे दिखा दिया। हाँ हाँ। तो वो दिन है, मुझे याद है और हमेशा जीवन में याद रहेगा, किसी गरीब आदमी के पैसे नहीं रखने।
जी, ये अच्छी लर्निंग आपने दी है कि ध्यान रखिएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो पैसे आपके लिए बड़े हैं या छोटे, यदि किसी गरीब आदमी के पैसे आप दबाते हैं तो वो कहीं ना कहीं निकलेंगे और कहीं भी ऐसा होता है कि वो खुद ही निकाल देगा। जैसे आपने कहा मैं ईंट लेके खड़ा हो गया था।
हाँ।
जी, तो ये तो बात रही कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में आपने जीवन में शुरुआत की, उसकी एजुकेशन ली और आगे आप बढ़ना शुरू किया। टर्निंग पॉइंट कैसे आया कि आप स्टील इंडस्ट्री में आ गए?
टर्निंग पॉइंट ऐसे आया कि जब मैं नौकरी कर रहा था तो उसी दौरान जो है 84 में इंदिरा जी का जो है ना वो हत्या कर दी गई।
जी।
तो उस दौरान कर्फ्यू वर्फ्यू लग गए, तो मेरे कमरे में वो आटा ख़त्म हो गया, मेरे पीपे में आटा ख़त्म हो गया, कहते चून ख़त्म हो गया हरियाणा में।
हम्म, हम्म,
तो फिर कुछ था नहीं, तो मैं वहाँ से दिल्ली भाई के पास आ गया।
हम्म।
बड़े भाई जो है उस टाइम पे वो भी संघर्ष में थे, तो वो स्टेनलेस स्टील की हैंडल पत्ती का काम करते थे। वो स्टेनलेस स्टील की जो साइड कतरन निकलती है उसको छांटते हैं और उसको बेचते हैं। तो उसमें
अच्छा, जो जैसे कोई चीज़ कटती है, मान लो प्लेट कटती है, स्क्रैप जो पट्टियां बचती हैं।
हाँ, उसमें से जो काम की चीज़ है वो छांट लेते हैं, तो उसको बेच देते हैं, दो चार रुपये किलो उसका मिल जाता है। तो भाई ने कहा कि भाई जो है ना आप यहीं ज्वाइन कर लो मेरे साथ ही और करते हैं काम।
जी।
तो हमने फिर स्क्रैप में से चम्मच बनाना चालू किया।
हम्म।
तो वहाँ से जो है ये स्टेनलेस स्टील के व्यापार में एंट्री हुई भाई के साथ। हालांकि ये काम भाई का ही था, पर वो बड़े भाई गुरु के समान, वो बड़े मेहनती और बड़े स्मार्ट तेज़ कलाकार व्यक्ति पूरा।
जी।
तो उनके साथ मुझे काम सीखने को मिला। तो इस काम में आगे हमने बहुत मेहनत की और आगे बढ़े, और उस टाइम हमने विद इन वन ईयर अपने आप को इंडिया में सबसे बड़ा बना लिया था इस काम में।
ग्रेट। तो देखिए क्या होता है कि लाइफ में जब आगे बढ़ते हैं तो कई बार टर्निंग पॉइंट हमें अलग ले जाते हैं। जैसे मैं होम ट्यूशन पढ़ाता था तो खुद का इंस्टीट्यूट खोला, चलो तो सेम लाइन है। खुद का इंस्टीट्यूट खोलने के बाद हम लोग एंटर कर गए मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स में, टेक्निकल एजुकेशन, जो कि बिल्कुल डिफरेंट फील्ड है, फिर भी कहते हैं एजुकेशन है। फिर मैं बना मोटिवेशन स्पीकर, फिर मैं बना एक स्टील किचन मैन्युफैक्चरर। तो कहते हैं टर्निंग पॉइंट आते हैं। टर्निंग पॉइंट ज़्यादातर दो कंडीशन में आते हैं, या तो आप ह्यूज सक्सेस हासिल कर चुके होते हैं तब आप नया कुछ ढूंढते हैं, और कई बार डाउनफॉल आ जाता है, इस वजह से नया कुछ ढूंढते हैं। तो आप ये बताएं कि आपकी लाइफ में कौन सा ऐसा पॉइंट आया जो टर्निंग पॉइंट के रूप में था या डाउनफॉल के रूप में था, जिस वजह से आपको लगा कि नहीं अब मुझे कुछ नया करके दिखाना है?
डाउनफॉल की बात कहें तो डाउनफॉल तो मैंने जो है जीवन में बार बार देखा है। सबसे पहला डाउनफॉल तो जब पिताजी गुजरे,
जी।
फिर उसके बाद जो है माताजी का स्वास्थ्य ठीक नहीं था क्योंकि पैरालाइज हो गया था उनको, तो मैं सेवन्थ क्लास में था, उनकी डेथ हो गई। तो काफ़ी जगह इधर उधर जाना आना रहा, एजुकेशन ढंग से नहीं हो पाई। जहाँ भाई की नौकरी होती थी वहाँ चले जाते थे, कभी दूसरे भाई के यहाँ चले जाते थे।
तो डाउनफॉल व्यापार में अगर देखें तो सबसे पहला झटका जब लगा जब भाई ने मुझे अलग किया।
अच्छा, मतलब अपने ब्रदर के साथ आप वर्किंग थे।
हाँ, ब्रदर के साथ काम करते थे, उनसे जब सेपरेट हुए तो मेरा मन नहीं था ये काम करने का, पर चैलेंजेस कुछ ऐसे आए कि फिर मुझे ये काम करना पड़ा और इस काम के अंदर अपने आप को सिद्ध करना पड़ा कि हाँ मैं मेहनती हूँ, मैं काम कर सकता हूँ। तो उस मेरी लगन ने मेरे को बहुत जल्दी खड़ा कर दिया और सही मायने में तो जीवन शुरू ही वहाँ से हुआ।
जी।
जो टर्निंग पॉइंट है वो मेन ये है कि बड़े पेड़ के नीचे छोटा पेड़ कभी नहीं पनपता।
जी।
तो मैं कहूँगा देश आज़ाद हो चुका है, हमको उठना चाहिए और काम में कुछ भी करो, ये पड़े रहना, आराम करना, सुस्ती मारना, वक्त बर्बाद करना, ये नहीं। गलत करो, सही करो, करो, जब करोगे तभी कुछ होगा।
ग्रेट, बहुत अच्छी बात आपने कही है सर। आज युवा साथी ना बहुत बातें ये भी जानना चाहते हैं कि सर आपने शुरुआत की, आपका लक अच्छा था। कुछ लोग लक को एक रिप्रेजेंट करते हैं कि भाई आपका लक अच्छा था इसलिए आपने सफलता हासिल कर ली। ना तो हमारा लक अच्छा है, ना हम अच्छी जगह रहते हैं, ना हमारा अच्छा बैकग्राउंड है, ना अच्छी एजुकेशन है, ना फाइनेंशियल पावर है, ना पेरेंट्स पढ़े हुए हैं। तो उन लोगों को कौन सी ऐसी सीख आप देना चाहेंगे कि बेटा ध्यान रखना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप कहाँ से आए हैं। ये चार पांच बातें जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वो जितनी आपको लगती है वो हमारे व्यूवर्स को ज़रूर बताएं कि किन बातों का ध्यान रखते हुए लाइफ में आगे बढ़ा जा सकता है।
जो ये लक वाली बात है, हालांकि मैं हिंदू परिवार से, वैष्णव परिवार से हूँ और सारी चीज़ों को मानता हूँ, चाहे ज्योतिष हो, चाहे लक हो, चाहे सब कुछ हो, परंतु फिर भी मैं एक बात कहूँगा, ये लक है क्या? ये कहना कर्म की चाबी है और एक ताला है।
जी।
उस ताले को बोलते हैं लक का ताला, किस्मत का ताला। किस्मत का ताला खोलना है तो कर्म की चाबी से ही खुलेगा।
हम्म,
तो कर्म करोगे तो उसका जो प्रोडक्ट है वो है लक।
क्या बात।
कोई भी लक ऐसा नहीं है कि भाई ऐसे ही बन गया, वो पर्टिकुलर है और पर्टिकुलर कर्म का पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट है वो पर्टिकुलर लक है।
जी। जी।
किसी को एजुकेशन में हासिल होगा, किसी को गायन में होगा, किसी को बिजनेस में होगा, उसी हिसाब के कर्म उसने किए होंगे, उसी हिसाब का वातावरण बनेगा, उसी हिसाब की परिस्थितियाँ बनेंगी। तो पहले, सबसे पहले मैं कहता हूँ उठो, खड़े हो जाओ और काम में लग जाओ। कुछ ना मिले तो सबसे बढ़िया है अपने वृद्धों की सेवा करो, अभिवादन करो, धन्यवादी हो माँ बाप का।
ग्रेट,
धरती पे जीते जागते पांच भगवान हैं, माँ बाप, गुरु, वैद्य और आपका राजा और न्यायाधीश।
क्या बात है।
अगला प्रश्न जो मेरा है ना, क्योंकि देखिए आपने जीवन में संघर्ष के बारे में बताया, आपने स्कूल एजुकेशन के बारे में बताया, फिर आपने टेक्निकल एजुकेशन के बारे में बताया और टर्निंग पॉइंट के बारे में बताया। तो ये जो युवा है ना, वो ये बात तो समझ गए कि लाइफ पे प्रॉब्लम्स आएंगी, उन प्रॉब्लम का सोल्यूशन ज़रूर है। लेकिन अब जो मेरा प्रश्न है कि वर्तमान में आज पूरे इंडिया में जो आपका नाम है, श्री एन सैम का ब्रांड हर व्यक्ति जानता है, और ख़ासकर स्टील इंडस्ट्री में तो आप कटलरी में किंग माने जाते हैं। आज वर्तमान में क्या परिस्थिति है और क्या स्थिति है, इसके बारे में हमारे व्यूअर्स को ज़रूर बताएं, क्योंकि कुछ लोग समझते हैं कि ठीक है फैक्ट्री है, इंडस्ट्री है, उसका उसकी वर्थ वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर पाते। उसके बारे में थोड़ा सा बताएं, कितने एम्प्लॉयज़ हैं, कितना सेटअप है, क्या कुछ है और क्या भविष्य के प्लान है।
कोशिश करता हूँ मैं, वर्तमान भी बताता हूँ।
<laughs>
सबसे पहले तो बताता हूँ, जब मैं बहुत परेशान हो गया था तो एक मेरे दोस्त हैं अग्रवाल स्वीट्स वाले धर्मवीर, और एक मिसिज के चाचा जी।
जी। जी।
तो वो पहले वो आया दोस्त, कहता अपना सामान गाड़ी में डाल ले, कहता तू यहाँ नहीं रहेगा। हम जमुना पार मौजपुर रहते थे, मैं बड़ा परेशान था उन दिनों। तो मुझे उठा के ले आया और अपने साथ वाली फैक्ट्री किराए पे दिलवा दी।
अच्छा,
और चाचा जी ने अपने सामने वाला flat Delhi police society Vijeta Vihar में दिलवा दिया।
क्या बात है।
और यहाँ से एक छोटी सी फैक्ट्री हमने डाली, मुश्किल से तीस हज़ार रुपये की मशीन लेके हम आए होंगे।
जी।
तो हमने वहाँ पे ये चम्मच बनाने का काम शुरू किया और जैसे ही शुरू किया तो देखो जो मेहनत थी और थी सब पुरानी, कहीं ना कहीं मेरे को कॉल आई कि भाई डब्ल्यू डब्ल्यू एफ कंपनी जो है वो कटलरी लेना चाहती है। तो मेरे को पहला ऑर्डर की जो बात हुई थी वो एक लाख कटलरी सेट महीने के प्लास्टिक हैंडल के मुझे देने थे, जिसके अंदर की मैं वहाँ पे जो मेरी प्रेजेंटेशन थी वो सबसे बढ़िया प्रेजेंटेशन थी और उसके अंदर करीब करीब कुछ नहीं तो सौ रुपये सेट की इनकम बनती है।
जी। क्या बात है,
और तीस हज़ार रुपये की मशीनें मैंने बीस तीस हज़ार की और मशीन लगा के और वो कार्यक्रम जो है ना ऐसा धनाधन किया ट्वेंटी फोर आवर्स।
ग्रेट।
तो वहाँ हम लोग कई कई दिन तक नहाते भी नहीं थे और काम में लगे रहते थे।
<laughs>
और मेहनत बहुत ज़रूरी है, Entrepreneurship ज़रूरी है, एक आग ज़रूरी है। तो मैं एक स्टेटमेंट आजकल ख़ास दिया करता हूँ यंगस्टर के लिए, अगर आपके अंदर Entrepreneurship है, अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं तो नब्बे दिन में अगर एक करोड़ रुपए का आपने कमाने का टारगेट हकीकत में नहीं बदल दिया तो नौकरी कर लो।
जी, क्या बात है। एक एक यहाँ बहुत बढ़िया बात मैं कहना चाहता हूँ, ये हमारी सीरीज चल रही है zero to one crore per month business, उसकी पूरी स्ट्रेटेजी हम लोग गाइड कर रहे हैं और बिना किसी कोर्स फी के फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर आ रहा है। अभी दो वीडियोस लॉन्च हो चुकी हैं, अभी और फर्दर वीडियोस आ रही हैं। बहुत ज़्यादा लोग उसको पसंद कर रहे हैं क्योंकि सपना होता है।
इसके मैं आपको फार्मूलाज भी बताऊंगा किसी अलग दिन, कि ये नब्बे दिन में करोड़पति कैसे बना जाए, Entrepreneurship का क्या फ़ायदा हो, देश कहाँ पर है और दुनिया कहाँ पर है और वो हकीकत में कैसे बदला जा सकता है।
जी।
आपका एक आइडिया वो एक एक करोड़ का नहीं, सौ सौ हज़ार करोड़ का हो सकता है और सारी कायनात फिर किस्मत की बात आती है, वो आपकी हेल्प करने में लग जाएगी।
ग्रेट। प्रश्न मेरा वहीं खड़ा होता है, आज की परिस्थिति, आज की स्थिति के बारे में ज़रूर बताएं, वो जानना चाहते हैं।
हाँ, वहीं आते हैं, वहीं आते हैं, वहीं आते हैं।
जी।
आज हमारी कंपनी जगदम्बा कटलरी लिमिटेड जो है वो वर्ल्ड में सबसे बड़ी रेंज बनाती है, करीब अट्ठाईस हज़ार प्रोडक्ट।
अट्ठाईस हज़ार प्रोडक्ट्स स्टेनलेस स्टील में।
हाँ जी, स्टेनलेस स्टील में, ब्रास में, कॉपर में, एल्युमिनियम की कोटिंग में, लोहे के ऊपर इनेमल कोटिंग में, दुनिया भर के जो है ना सरफेस टेक्सचर्स, कोटिंग्स, फिनिशेस होती है।
ग्रेट
और करीब आठ हज़ार आदमी डायरेक्टली कंपनी से जुड़ा हुआ है, जो कि यहाँ दिल्ली बॉर्डर, हरियाणा कुंडली में अपने छः जो है वो फैक्ट्रीज़ हैं।
ग्रेट।
और यूपी के अंदर में हमने काफ़ी बच्चों को उन्हीं के गांव में फैक्ट्रियाँ लगवाई हैं, उन्हीं की मलकियत में, तो जिससे कि माइग्रेशन जो है वो कम हो और बाप जो है वो घर पे रह सके, बच्चों का ध्यान रखे, माँ बाप का ध्यान रखे, अपने घर में जो डांगर है जानवर उनका ध्यान रखे, खेती खलिहान का ध्यान रखे।
ग्रेट। जी।
तो वहाँ सुबह चार बजे काम शुरू हो जाता है फैक्ट्रियों में और तीन बजे तक सब काम पूरा करके फिर घर गृहस्थी, अगले दिन फिर से काम पे।
ग्रेट।
तो जो भारत की जो खास बात है कि सुबह सुबह काम पे लग जाते हैं यहाँ के लोग अमृत वेला में, तो वो काम फलता फूलता है।
जी। जी। ग्रेट। तो लगभग कितना एनुअल टर्नओवर हम लोग करते हैं और किन किन देशों में हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं?
अब हम लोग करीब करीब जो है सौ से ऊपर कंट्रीज में एक्सपोर्ट करते हैं और भारत में भी हमारा काफ़ी ज़्यादा, मतलब पूरे समझो करीब जो है पच्चीस स्टेट्स में डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं। ऑनलाइन का अपना प्लेटफॉर्म है। जो ऑनलाइन की हमारी वेबसाइट है वो हमारे ट्रेड में वर्ल्ड में सबसे बढ़िया वेबसाइट है। सर्विसेज जो हमारी हैं वो वर्ल्ड में सबसे बढ़िया है, सबसे यूनिक है। और जो प्रोडक्ट्स की क्वालिटी है और जो उसकी प्राइसिंग है वो भी एक कॉम्बिनेशन है यूनिक के जो प्राइस में हम हाई क्वालिटी दे देते हैं उसके लिए मैं ग्लोबल प्राइस चैलेंज देता हूँ। अपने अट्ठाईस हज़ार के अट्ठाईस हज़ार प्रोडक्ट में मैं ग्लोबल प्राइस चैलेंज देता हूँ, चाहे चाइना हो, चाहे कोई दुनिया का कोई कोना हो, चाहे इंडिया के और लोग हों, हमारी इनोवेशंस, हमारी यूनिकनेस और क्वालिटी और उसके साथ में प्राइस वो अपने आप में अल्टीमेट है।
ग्रेट। एक आपका फोटो बड़ा वायरल हुआ था, एक इस तरह का एक फोटो था, उसके बारे में व्यूवर्स को बताया, वो जानना चाहते हैं वो क्या था।
ये ग्लोबल प्राइस चैलेंज के लिए जो है तेरह साल पहले मैंने अपना ही फ़ोटो खींच के यहाँ पे जैसे क्वालिटी ऊपर और प्राइस नीचे का एक जो है स्टेटमेंट दी थी कि top quality with lowest price in the world.
मतलब high quality low price. Great. Sir, पांच ऐसी लर्निंग जो हमारे युवा साथियों को आप देना चाहते हैं कि भाई ये पांच मेरे सीक्रेट हैं जो आज मैं रिवील कर रहा हूं यहाँ पर।
ज़रूर बताएं आप।
सीक्रेट सबसे पहला ईमानदारी। सबसे पहले आपको अपने आप से ईमानदार होना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने खुद ही मान लिया कि भाई ये गलती हो रही है तो आप गलत हैं, तो रिजल्ट गलत ही आएंगे।
जी जी।
तो अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे आपको हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट होना चाहिए, जो भी करने जा रहे हो। तो कुछ भी विचार करो, कुछ भी काम करने से पहले उसका ब्लू प्रिंट बनाओ, कागज़ पे बनाओ, दिमाग में बनाओ, उसके डिटेल्स में जाओ, जो करना है सोचना है पहले कर लो।
ग्रेट
और अगर डिसीजन लेना है तो उससे पहले आपको हंड्रेड परसेंट नहीं पाँच सौ परसेंट ट्रस्ट होना चाहिए कि भाई ये काम करना है, तो फिर उसके बाद लग जाओ। संकल्प है तो विकल्प नहीं होना चाहिए, विकल्प नहीं होना चाहिए।
ग्रेट, संकल्प है तो विकल्प नहीं होना चाहिए। दूसरा लर्निंग पॉइंट सर।
दूसरी लर्निंग है कि business is a part of life, life is bigger than this.
Great,
तो बिजनेस को हम लोग ऐसा ना समझे कि इतना आसान भी है जैसा मैंने कह दिया। ये आज मैं अपनी परिस्थिति से कह रहा हूँ, परंतु काम ही जीवन है।
<laughs>
वो काम के लिए आग ज़रूर होनी चाहिए और दुनिया में सर्वाइवल टू द फिटेस्ट है, तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। ईमानदारी के बाद दूसरा नंबर मैं मेहनत को देना चाहूँगा।
मेहनत करनी पड़ेगी। तीसरी लर्निंग सर,
तीसरी लर्निंग तो सबसे बड़ी, अगर मैं याद करूं, मैं कोई लिख के तो लाया नहीं हूँ, फिर भी मैं अगर याद करूँ तो मेरी कामयाबी के पीछे एक और रहस्य है कि मैं जब बाज़ार जाता था तो मैं छोटा था पहले तो उम्र का, तो निक्कर में भी चला जाता था।
तो आप तो अपने पर्सनल अनुभव से बता रहे हैं।
तो जितने मेरे दुकानदार थे मैं उनके पैर छूता था, नमस्ते करता, बाबूजी नमस्ते। तो मुझे बड़ा प्यार मिला। इवन के मेरे को लोग दूर से बुलाते रहे, इधर आ। मैं हाँ जी बाबूजी। कहते बैठ, चाय पिलाते, फिर कहते पैसे ले जा। मैं कहा जी किस बात के? कहते कोई बात नहीं, तेरा जो कोई माल ना बिके तो यहाँ घेर जाइए, हम बेच लेंगे। तो ये सपोर्ट जो मिला मुझे वो इसलिए मिला अभिवादनशील होने से।
हम्म,
तो अभिवादनशील होना चाहिए।
जी।
सबसे पहले उस परमात्मा का धन्यवाद करो, माँ बाप का, गुरुजनों का। जैसे मैंने बताया जीते जागते पांच भगवान हैं, पर यहाँ हमारे यहाँ देश में ग्राहक को भी भगवान बोला गया, मेहमान को भी भगवान बोला गया है।
जी
तो यहाँ पे आपको जो है ना थोड़ी सी एक महीन चीज़ है जो समझने की जरूरत है, वो होती इज्जत देना।
जी। चौथी लर्निंग सर, पांच लेके जाओ, पांच से पहले मैं आपको जाने नहीं दूंगा क्योंकि जो व्यूवर्स है ना वो लिखना शुरू कर देंगे वरना।
अगली बात मैं बता देता हूँ। अब पांचवी बात है, पांचवी है पता नहीं चौथी है, चौथी है।
चौथी है।
तो वो बात यह है कि व्यापार शुरू कैसे होता है।
जी
अब व्यापार शुरू करने के लिए आप माल बेचने जाओगे तो कोई खरीदे या ना खरीदे, कुछ पता नहीं है।
जी।
तो मैंने इसको ऐसे सीखा कि मैं किसी के घर गया और मुझे उनके यहाँ मान लो अंकल की घड़ी अच्छी लगी, तो मैंने कहा अंकल घड़ी बहुत अच्छी है आपकी। तो कहते बोल, मैं घड़ी दे दो।
<laughs>
<laughs> तो उन्होंने मैं घड़ी दे दी, मैंने घड़ी पहनी। तो उसी दिन से वो व्यापार शुरू हो गया। इसको और थोड़ा घुमाते हैं, चलो। जैसे मान लो कोई आया, मैंने कहा जी चाय पियोगे?
हम्म।
तो कहता नहीं भाई मैं तो किसी की चाय नहीं पीता। तो उसने वहाँ पे काट लिया। अब किसी के यहाँ जाओ आओ, कोई हो रहा है तो होने दो, ये मत सोचो कि मैं इसकी चाय पीऊँगा तो मेरे पे एहसान चढ़ जाएगा, बल्कि ये सोचो इसकी चाय मैंने पी ली तो अब मुझे इसको चाय पिलानी है। तो ये व्यापार शुरू हो गया, लेन देन यहाँ शुरू हो गया। क्योंकि हमारे यहाँ पे ये कहते हैं कि जिसका लिया देना पड़ेगा, जिसका खाया है खिलाना पड़ेगा।
खिलाना पड़ेगा।
तो ऐसे ही है, जिसको माल बेचा है पेमेंट लेनी पड़ेगी, पेमेंट लिया तो माल देना पड़ेगा।
शादियों में
तो या तो पहले एडवांस ले लो, काम शुरू हो जाएगा।
<laughs> हमारे बनियों में तो ये भी कहते हैं ना भाई शादी का व्यवहार चलता है, बेशक से हो कितना भी अमीर जी, पाँच सौ एक का लिफाफा देना है क्योंकि इसके यहाँ से पाँच सौ एक का लिफाफा आया था।
हाँ। तो अमित भाई आपने बिल्कुल सही बात कह दी।
<laughs>
यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, व्यापार की नींव व्यवहार है।
जी।
व्यवहार में कुशलता, व्यवहार के अंदर में निष्ठा, प्रेम, सच्चाई, ईमानदारी अगर है तो आपका व्यापार जीवन भर चलेगा और सदियों तक चलेगा और आपकी पुश्तें खाएंगी। नहीं तो भाई ज़्यादातर दुनिया में दो से तीसरी पीढ़ी जो है ना नहीं खा पाई है।
हम्म।
तो अगर इसको चलाना है तो परिवार में भी ये चीज़ आगे देनी पड़ेगी।
मतलब संस्कार भी देने हैं परिवार को।
हाँ, संस्कार तो सिखा देते हैं लोग बाग, संस्कार तो कोई बड़ी बात नहीं, पैरी पहनना सारी दुनिया करती है।
बिल्कुल बिल्कुल। <laughs>
संस्कार तो आजकल इसी को कहते हैं। पर संस्कार से भी व्यवहार बड़ा है, व्यवहार से बढ़िया बड़ा है कि धर्म, और धर्म से भी ऊपर चीज़ जो है वो है स्वधर्म।
क्या
जो इस दुनिया का सबसे बड़ा धर्म है वो परमात्मा, जिसका कोई निराकार स्वरूप है, जो उसको मानना, उसकी शक्तियों को जानना, उसके साथ जुड़ना, सारे धर्म उसी के अंदर है।
ग्रेट। पांचवी लर्निंग सर, लर्निंग तो मैं आपसे पचास भी ले सकता हूँ, पर व्यूवर्स के लिए अगर वो पांच, पांच भी वो लेके चले जाएं और अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर लें तो जगदम्बा स्टील लिमिटेड की तरह वो भी कोई ना कोई मुकाम हासिल जरूर करेंगे।
पांचवी लर्निंग, पांचवी लर्निंग, अब ये पांचवी है या दसवीं होगी पता नहीं, पर मन में आई है तो मैं कहता हूँ कि वो है साफ सफाई।
<laughs> जी
नहाए धोएं जरूर, गलीच नहीं होना चाहिए।
जी, दरिद्रता हो जाती है ना कई बार।
हाँ,
बहुत पुराने समय पे मम्मी कहा करती थी, अरे नहाले दरिद्र,
तो नहाए धोएं और कपड़े जो है धुले हुए पहने। मुझे याद है कि हमारे पास प्रेस नहीं थी, तो हम रात को कपड़ों को तकिए के नीचे लगा देते थे, तो वो ऐसे प्रेस हो जाती थी।
प्रेस हो जाते हैं।
तो हमेशा जीवन में धुले हुए कपड़े पहने हैं, साफ पहने हैं। और सुबह उठ के मैं सबसे पहले उठता हूँ, पूरे घर को आज भी मैं व्यवस्थित कर देता हूँ, साफ सफाई रखता हूँ, और सारी सफाई घर के बाहर, पड़ोसी के बाहर और पूरी गली साफ मिलेगी जहाँ भी मैं आऊँगा।
हमने तो आपका एक ये भी देखा है कि जिस सोसाइटी में आप रहते हैं, जिस जोन में आप रहते हैं, ना केवल अपना घर और अपना आंगन, बल्कि आपने तो आस पड़ोस के पार्क को भी बिल्कुल नया कर दिया है।
हाँ, वो बहुत ज़रूरी है। जितना आप सफाई का ध्यान रखेंगे वहीं पे लक्ष्मी का निवास है।
क्या तो दोस्तों ये जानकारी आपके जीवन को बदल सकती है, बशर्ते आप इसको अमल करने के लिए तैयार हों। क्योंकि चीज़ों को जानना एक बात है, आज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का युग है, हर जानकारी इंटरनेट पर भरी पड़ी है, लेकिन उस बहुमूल्य जानकारी में से कौन सी जानकारी को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं और अपने आप को ट्रांसफॉर्म करते हैं। तो सर सबसे पहले तो मैं आपका फिर दोबारा से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि बहुमूल्य चीज़ों को आपने शेयर किया, अपने अनुभव के बारे में बताया, अपने ज्ञान को लोगों को बांटने का प्रयास किया, और यदि आप इसको सीखकर लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे तो अपार सफलता मिलेगी, मेरी भी गारंटी है।
Thank you,
मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं और धन्यवाद करता हूं हमारे आज स्पेशल गेस्ट का। Thank you sir, thank you.
thank you, thank you, thank you.